गुड मॉर्निंग माय स्टूडेंट्स. तो आज आप लोग कैसे हैं? बहुत अच्छा, यानी कि हमारा कॉन्सेप्ट भी बहुत अच्छा होने वाला है, यानी कि आपको नॉलेज बहुत अच्छा होने वाला है। तो चलिए हम बेहतर से बेहतर नॉलेज की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, बहुत ही मज़ा आ रहा है। तो हमने factorisation में बताया था, सुनिएगा, factorisation में हमने क्या बताया था कि direct taking of the common factor, direct common factor लेने के लिए बताया था टॉपिक वन में, ठीक है। दिया रहेगा उसका कॉमन फैक्टर लेना है और सॉल्यूशन करना है। टॉपिक टू में हमने बताया था कि अगर टर्म्स दिया रहता है तो उसको ग्रुप वाइज बांट लेते हैं, ग्रुप वाइज बांटने के बाद कॉमन फैक्टर लेते हैं और उसका सोल्यूशन करते हैं, यानी कि कॉमन फैक्टर फाइंड आउट कर लेते हैं। अब टॉपिक थ्री में हमने बताया था कि अगर दो वैल्यूज दिया रहा है, दोनों डिफरेंस हो तो उसका factorisation कैसे करते हैं। और आज मैं बात करने वाला हूं टॉपिक फोर में, अगर क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल हो तो उसका हम कॉमन, उसका हम फैक्टराइज कैसे करेंगे, उसको फैक्टराइज कैसे करेंगे, तो उसके लिए बहुत से रूल्स एंड रेगुलेशंस है। हमने अक्सर मैं बोलता हूँ ना कि अलग-अलग शहरों में जाने के लिए अलग-अलग गाड़ियों का होना आवश्यक है, तो अलग-अलग प्रॉब्लम्स के लिए, अलग-अलग factorisation के लिए अलग-अलग मेथड का होना जरूरी है। तो चलिए इसी बात को लेकर के आज हम बेहतर कॉन्सेप्ट लेकर के आए हैं ताकि स्टूडेंट को कोई तकलीफ नहीं हो, कोई दिक्कत नहीं होगा, बेहतर कॉन्सेप्ट होगा और बेहतर तरीके से समझ में भी आएगा और मज़ा भी आएगा। तो चलिए हम बात करते हैं, देखिए टॉपिक फोर में factorisation by splitting the middle term, ठीक है। आप देखिए मिडिल टर्म्स क्या होता है, ठीक है, प्योर नंबर्स क्या होता है उसके बारे में बात करूंगा, कांस्टेंट क्या होता है, वेरिएबल क्या होता है, थोड़ा सा इसके बारे में बताना बहुत जरूरी है, और किस टाइप्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसके बारे में जानकारी देना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो बने रहिए और इसको ध्यान में रखिए। और यहाँ पर देखिए, देखिए क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल होता है, यानी कि english हिंदी में कहते हैं द्विघात त्रिपद, त्रिपद यानी कि थ्री टर्म्स होना जरूरी है। देखिए यहाँ पर लिखा है, देखिए क्वाड्रेटिक कहते हैं वेरिएबल पर पावर टू होना चाहिए। जनरली देखिए एक्स वाई जेड लिया जाता है, हम कहते हैं कि ए टू जेड ले सकते हैं अकॉर्डिंग टू कंडीशन, कंडीशन के अनुसार वी हैव टू मूव, चलना होता है ना जी कंडीशन के अनुसार। यही काम बात यहाँ पर करते हैं। देखिए थ्री टर्म्स ट्राइनोमियल मतलब थ्री टर्म्स होता है, चलिए थ्री टर्म्स दिया रहेगा। देखिए इसको पहचानेंगे कैसे, फॉर्म्स होता है a x square plus b x plus c, है ना जी। पहचानने का यही सबसे बेहतर तरीका है। किसी को पहचान, रवि सर, रवि सर को कैसे पहचान लेते हैं, रवि सर टोपी पहने रहते हैं इसलिए पहचान लेते हैं। तो यहाँ पर वही बात है, फॉर्म क्या होता है a x square plus b x plus c. यहाँ पर देखिए नंबर है ए बी सी, क्या है, नंबर है। चलिए एक्स यहाँ पर वेरिएबल है। अब हम यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बता रहे हैं, सी इसको मानिएगा आप प्योर नंबर, ठीक है। अगर मान लेते हैं किसी किसी क्वेश्चंस में क्या रहता है ना, सुनिएगा कि बी एक्स पहले दिया रहता है, ठीक है, ए एक्स बी एक्स पहले दिया रहता है, ए एक्स बीच में देगा, सी ऐसे, तो आप उसको अरेंज कर दीजिए।
पावर को घटते क्रम में यानी कि इसको आपको इस तरीके से अरेंज करना होगा। इसके बाद सोल्यूशन कीजिए, हो जाएगा factorisation. अब यहाँ पर देखिएगा थ्री टर्म्स होता है, तो देखिए a x square plus b x, इसको देखिए मिडिल टर्म कहते हैं, ठीक है, ये प्योर नंबर हो गया, ये तो मल्टीप्लाई के रूप में हो गया, क्लियर है। चलिए इस किस टाइप के क्वेश्चन पूछता है मैं बताता हूँ। देखिए पार्ट ए में ऑल पॉजिटिव, पार्ट ए में ऑल पॉजिटिव होना चाहिए। देखिए x square plus b x plus c total plus है, a x square plus b x plus c total plus में है, तो यानी कि पार्ट ए में दो टाइप्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा, है ना जी। प्योर श्योर यहाँ से तो पता चल रहा है, प्योर है तो श्योर है। देखिए पार्ट बी, पार्ट बी में क्या लिखा है, प्योर नंबर माइनस में होना चाहिए, प्योर नंबर सी माइनस में होना चाहिए। चलिए यहाँ पर a x square plus b x minus c, a x square plus b x minus c, है ना जी, प्योर नंबर माइनस में। चलिए ओके, पार्ट सी में आते हैं, ठीक है, मिडिल टर्म माइनस में होना चाहिए, प्योर नंबर माइनस में होना चाहिए, यानी कि मिडिल टर्म माइनस में होना चाहिए। ये वाला प्लस है तो माइनस में होना चाहिए, ये भी माइनस में होना चाहिए। चलिए देखिए x square minus b x minus c है, okay, x square minus b x minus c है। चलिए तो यानी कि हर पार्ट में देख रहे हैं कि दो टाइप्स का क्वेश्चन पूछा जा रहा है। पार्ट डी में आइए, ओनली मिडिल टर्म निगेटिव, केवल मिडिल टर्म निगेटिव है, यानी कि ये साइन माइनस में होना चाहिए, x square minus b x plus c, x square minus b x plus c, ठीक है, इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और देखिए हर पार्ट में दो टाइप्स का क्वेश्चन पूछा जा रहा है, मैं बिल्कुल अच्छे तरीके से सॉल्यूशन बताऊंगा, ठीक है। अब एक चीज मजे की बात है, नोट में लिखिएगा कि देखिएगा रूट माने कि ए बी सी रूट में भी हो सकता है, तो देखिए इसको root a root b root c लिख सकते हैं। अब देखिए ये मल्टीप्लाई के रूप में भी हो सकता है, कोई नंबर है एन क्या है, n any number, n any number, ठीक है। देखिए एन हो सकता है कि माइनस में हो, चाहे प्लस में हो, पहले हो सकता है माइनस में हो, कोई बात नहीं, n root a n root b n root c, ठीक है। तो चलिए इस अलग-अलग टाइप्स का अलग-अलग तरीके से हम सॉल्यूशन करने वाले हैं, तो चलिए आप लोग इसको नोट कीजिए, ठीक है। अब हम आते हैं पार्ट ए में, ठीक है। हमने बोला था कि ऑल टर्म्स पॉजिटिव होता है, तो चलिए देखिए इसका फॉर्म दो होता है और दो तरीके से सॉल्यूशन भी करते हैं। देखिए x square plus b x plus c है और टाइप टू में है x square plus b x plus c. तो चलिए हम Type -1 का सोल्यूशन कैसे करते हैं उसका हमने यहाँ पर कॉन्सेप्ट दिया है, सुनिएगा ध्यान से। X square plus b x plus c रहेगा, ठीक है, इस यानी कि इसका कुछ नहीं है तो कोफिशिएंट वन है। हमने, हम अक्सर बोलते हैं ना कि जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होते हैं, तो यहाँ भी एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कुछ नजर नहीं आ रहा है तो समझना है कि वन है। तो चलिए अब यहाँ पर सुनिएगा, डायरेक्ट सी का एलसीएम लेते हैं, सी का एलसीएम लेते हैं और सी का एलसीएम लेते हैं तो यही एलसीएम हमको आइडिया देता है कि बी को किस रूप में ब्रेक करना है। चलिए तो बी को हमने ब्रेक किया तो मान लीजिए कि दो भाग में, क्योंकि देखिए वेरिएबल पर पावर टू है ना, तो श्योर है कि बी टू पार्ट में ब्रेक होता है। जितना वेरिएबल पर पावर होता है उतना में मिडिल टर्म ब्रेक होता है, है ना। चलिए तो पी और क्यू मान लिए, और मजे की बात है कि टोटल प्लस में है तो ये भी वैल्यू प्लस में आएगा। चलिए हमने यहाँ पर दिया है, और मजे की बात सी पी क्यू के इक्वल होगा मल्टीप्लाई के। चलिए यहाँ पर x square plus P x plus Q x plus P Q, C के बदले पी क्यू लिख दिया, और यहाँ पर एक्स कॉमन लिया एक्स प्लस पी, यहाँ से क्यू कॉमन लिया एक्स प्लस पी। अब देख रहे हैं कि दोनों घर में एक्स प्लस पी कॉमन है तो एक्स प्लस पी, यहाँ बच गया एक्स, यहाँ पर बच गया प्लस क्यू। यही फॉर्मेट होगा और इसका भी सोल्यूशन इसी फॉर्मेट से हम करते हैं। सुनिएगा ध्यान से, डायरेक्ट किसका एलसीएम लेना है, 18 का। चलिए 18 का जब हम एलसीएम ले लिए डायरेक्ट तो देखिए टू नाइन थ्री थ्री। चलिए ये रॉफ करना बहुत जरूरी है, ठीक है, रॉफ करना है। देखिए यहाँ नहीं कि two into three into three लिख सकते हैं। अब देखिए कौन ऐसा प्रोसेस करे, इसको दो नंबर के रूप में बांटना है, ठीक है, जिसका सम होना चाहिए नाइन, यही ना। तो चलिए थ्री में टू से मल्टीप्लाई किए सिक्स और ये आ गया एक थ्री, यानी कि ये भी प्लस में होगा, ये भी प्लस में होगा, ठीक है, हमने बताया था देखिए प्लस में। अब देखिए यहाँ पर आराम से कुछ देर नहीं करना है, लिख दीजिए सिक्स एक्स और यहाँ पर थ्री एक्स और प्लस एटीन हो गया। अभी देखिए इन दोनों में बात करते हैं, अब ग्रुप में हमने बांट दिया और यहाँ से एक्स कॉमन हो रहा है। चलिए हमने एक्स कॉमन लिया, यहाँ बचा एक्स, यहाँ पर एक्स तो गायब हो चुका है सिक्स, और यहाँ से कॉमन लिया थ्री, क्योंकि देखिए थ्री एक्स और एटीन में थ्री मिलता है, है ना, कॉमन फैक्टर है। तो चलिए थ्री और यहाँ बचा एक्स प्लस सिक्स। अच्छा अब दो घर हो गया, दो घर में देख रहे हैं कि कॉमन फैक्टर क्या है, x plus six, x plus six. चलिए हमने एक्स प्लस सिक्स लिया और यहाँ बचा एक्स और यहाँ बचा थ्री, ठीक है, और यहाँ पर ये हुआ हमारा आंसर, क्लियर है। चलिए अब यहाँ पर देखिए डायरेक्ट थर्टी का कोफिशिएंट देखा जाता है, कोफिशिएंट वन है ना जी, ठीक है, मल्टीप्लाई के रूप में वन है, तो डायरेक्ट हम सी का यानी कि थर्टी का वैल्यू, और यहाँ पर देखिए मजे के वैल्यू थर्टी क्या है, प्योर नंबर है, किसी के साथ मल्टीप्लाई नहीं है। तो चलिए थर्टी, थर्टी का एलसीएम लेते हैं टू फिफ्टीन थ्री फाइव, ओके। अभी देखिए इसको हम क्या करते हैं, two into three into five, इसको दो फॉर्म में बांटना है और इसको ताकि ये देखो एलसीएम है, आइडिया दिया है बी को कैसे ब्रेक करेंगे, इलेवन को कैसे ब्रेक करेंगे, तो देखिए यहाँ से पता चल जाता है टू थ्री सिक्स हुआ और ये फाइव, और दोनों किस रूप में रहेगा, प्लस के रूप में। ऐड कीजिए, आया ना जी, यानी कि इलेवन टू पार्ट में टूट गया ना, यस। अब देखिए यहाँ पर X square plus six x plus five x plus thirty. अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर बात करेंगे तो दोनों के बीच में कॉमन क्या है, एक्स है। चलिए एक्स, एक्स प्लस सिक्स। अब देखिए इन दोनों के बीच में कॉमन क्या है, तो फाइव। तो चलिए हमने यहाँ पर लिखा है फाइव एक्स प्लस सिक्स, है ना जी। अब देखिए ये दोनों को घर में बात करते हैं, x plus six, x plus six हमारा कॉमन हो रहा है। तो चलिए हम यहाँ पर लिखते हैं एक्स प्लस सिक्स कॉमन ले लिया और यहाँ बचा एक्स और प्लस फाइव बचा यहाँ। चलिए ये हमारा हो गया आंसर। बिल्कुल समझ में आ गया, फैक्टराइज कर दिए, ठीक है। इसी तरीके से करना है, घबराना नहीं है। अब थोड़ा हम रूट के बारे में बात करेंगे क्योंकि यहाँ पर मिडिल टर्म को रूट रखते हैं। देखते हैं अलग अलग नंबर रूट में आएगा। हमने बोला है कि ये भी रूट में हो सकता है, ये भी ए भी रूट में हो सकता है, बी भी रूट में हो सकता है, सी भी रूट में हो सकता है, हो सकता है। चलिए इसको नोट कीजिए। नंबर थ्री, देखिए ये रूट में है फाइव रूट थ्री एक्स है, कोई बात नहीं, घबराना नहीं है, ठीक है। तो हमने क्या बोला है कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट देखा जाता है, कुछ नहीं तो वन है, तो डायरेक्ट हम ट्वेल्व का क्या करते हैं, एलसीएम लेते हैं। सुनिएगा, दो छः टू थ्री, यानी कि two into two into three आ रहा है। क्लियर है यहाँ तक? अच्छा एक चीज देखिए, रूट के अंदर थ्री होना चाहिए, ध्यान सुनिएगा, रूट के अंदर थ्री होना चाहिए। तो चलिए हमारे पास एक उपाय है, हमारे पास उपाय है। तो देखिए two into two into root three into root three कर दिए, है ना जी। अब ये देखिएगा क्या है कि two root two two root three root three, यानी कि रूट थ्री इसमें शामिल है, यानी कि हमको इसको ऐसे में अब बांटना है कि फाइव रूट थ्री आ जाना चाहिए। तो चलिए हम देखिएगा टू टू फोर, तो फोर रूट थ्री और रूट थ्री किए तो फाइव रूट थ्री आ जाएगा जी, ये भी प्लस में और ये भी प्लस में, क्लियर है ना। चलिए यहां पर देखिएगा x square plus four root three x plus root three x plus twelve. अब देखिए दो घर है, दो घर है, सुनिएगा ध्यान से, एक्स यहां से कॉमन आ रहा है, चलिए हमने यहां पर x plus four root three लिख दिया, ठीक है। अब ये देखिएगा ध्यान से सुनिएगा ध्यान से, यानी कि रूट थ्री हम कॉमन ले सकते हैं। सुनिएगा कैसे, हमारे पास आइडिया है जी। रूट थ्री देखिए यहां से रूट थ्री हटा दिए तो क्या बचा, फोर रूट थ्री बचा, बचा ना जी। सुनिएगा तो यहां पर देखिए एक्स है, ट्वेल्व को जब हम इस तरीके से मल्टीप्लाई किए हैं, ठीक है, तो देखिए रूट थ्री तो निकाल दिए, चलिए रूट थ्री यहां से निकाल दिए, क्या बचा फोर रूट थ्री, तो यहां पर लिख देंगे फोर रूट थ्री।
ठीक है। अब देखिए दोनों घर में, दोनों घर में क्या कॉमन है, x plus four root three, x plus four root three common है, तो यहाँ पर लिख देंगे x plus four root three और यहाँ बचा है x और यहाँ बचा है root three. This is your answer. इसी को तो कहते हैं फैक्टराइज, है ना जी जी। अब सुनिएगा ध्यान से, यानी कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कुछ नहीं है, वन है, तो चलिए डायरेक्ट सिक्स का हम एलसीएम लेते हैं। चलिए सिक्स का एलसीएम तो टू थ्री, कोई बात नहीं, बहुत ही आसान है, टू थ्री। लेकिन हमने क्या देखा कि यहाँ पर रूट थ्री है, कोई बात नहीं, टेंशन नहीं लेना है, चुपचाप इसको आप इस तरीके से करो, root three into root three करेंगे, देखिए root three into root three करेंगे तो थ्री आता है। चलिए एक तो आइडिया आ गया, इसको कौन सा ऐसा दो नंबर में बांटे कि थ्री रूट थ्री आए। तो चलिए हमारे पास आया, एक होता है टू रूट थ्री और ये है रूट थ्री, क्लियर है ना। तो देखिए टू रूट थ्री और one root three, three root three आ चुका है। तो चलिए हम इसमें देर नहीं करेंगे, x square plus two root three x plus root three x plus six. अब एक चीज देखिए, इन दोनों में, इन दोनों में, इन दोनों में कॉमन क्या है, ग्रुप में हमने बांट लिया है ना, ठीक है। चलिए एक्स एक्स, तो एक्स यहाँ क्या बचेगा, एक्स यहाँ बचेगा टू रूट थ्री। और इसमें देखिए मजे की बात, यहाँ से रूट थ्री कॉमन होगा। देखिए देखिए यहाँ पर एक्स अकेला है ना, तो यहाँ भी एक्स अकेला आना चाहिए, ठीक है। तो रूट थ्री को कॉमन ले लिया। अब देखिए एक्स बच गया प्लस, अच्छा सिक्स को जब हमने बांटा है, ठीक है, सिक्स को, तो two into root three into root three लिखा, ठीक है। तो चलिए रूट थ्री तो एक बाहर निकाल दिए हैं, तो यानी कि रूट थ्री को बाहर निकाल दीजिए, क्या बचा जी, टू रूट थ्री। तो चलिए यहाँ पर टू रूट थ्री है ना। अब देखते हैं दोनों घर में क्या कॉमन है, तो दोनों घर में x plus two root three common है। तो चलिए x plus two root three हमने बाहर निकाल दिया, यहाँ बचा है एक्स और यहाँ बचा है रूट थ्री। बिल्कुल समझ में आ रही है। यहाँ पर हम घेर करके लिख देते हैं आंसर। चलिए हमने फैक्टराइज कर दिया, हार्ड तो नहीं ना है जी, अब डरना नहीं है, ठीक है। इसको नोट कीजिए। नंबर फाइव में आते हैं। चलिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है। चलिए डायरेक्ट थर्टी का एलसीएम निकालेंगे। चलिए डायरेक्ट अगर थर्टी का एलसीएम निकालते हैं तो क्या होता है, टू फिफ्टीन थ्री फाइव, यानी कि two into three into five हो रहा है, यही है ना। लेकिन यहाँ पर रूट के अंदर फाइव है, तो कोई बात नहीं, इस फाइव को रूट के अंदर लेके जाते हैं। तो रूट के अंदर ले जाने का एक प्रोसेस होता है। तो क्या प्रोसेस होता है, तो देखिए root five into root five करना होता है, ठीक है ना। चलिए हमने किया root five into root five, five होता है। चलिए अब डायरेक्ट हम यहाँ पर बात करेंगे, फाइव आना चाहिए ना जी। तो देखिए थ्री रूट फाइव एक में बांट लिया, एक में टू रूट फाइव हो गया। अब दोनों को ऐड कीजिए तो तीन दो पाँच, फाइव रूट फाइव हो गया। चलिए, यानी कि ये भी प्लस के रूप में है, ये भी प्लस के रूप में होगा, तो कुछ नहीं, देर नहीं करना है, लिख दीजिए x square plus three root five x plus two root five x plus thirty, है ना जी। अब देखिए दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में कॉमन क्या है, एक्स है। चलिए हमने एक्स कॉमन लिया और यहाँ पर बचा एक्स और यहाँ आया थ्री रूट फाइव, ठीक है। अब इन दोनों में कॉमन क्या है, तो इन दोनों में कॉमन लेंगे टू रूट फाइव, क्योंकि एक्स को अकेला रखना है। देखिए एक्स को अकेला हमने रखा है ना, तो टू रूट फाइव कॉमन ले लेंगे, टू रूट फाइव कॉमन लिया तो यहाँ बचा एक्स। यहाँ अब देखिए थर्टी है तो टू रूट फाइव कॉमन लिया है, ध्यान से सुनिएगा, टू रूट फाइव, तो यानी कि टू यहाँ आ गया, ये हटा दीजिए और यहाँ पर ये हटा दीजिए, क्या बचा थ्री रूट फाइव। तो चलिए यहाँ पर थ्री रूट फाइव हो गया, है ना जी, थ्री रूट फाइव। अब देखिए इन दोनों में कॉमन क्या है, तो इन दोनों में कॉमन है x plus three root five, common है ना जी। तो चलिए x plus three root five, यहाँ क्या बच गया एक्स और यहाँ क्या बच गया two root five. This is your answer. यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर देखिए, आइए यहाँ पर कुछ एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कुछ नहीं है, वन है, तो टेन का डायरेक्ट हम एलसीएम लेते हैं, टू एंड फाइव। चलिए तो यानी कि टू इंटू फाइव के फॉर्म में आया है ना जी। लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं कि रूट के अंदर टू है, कोई बात नहीं, टू को रूट के अंदर लेके चले जाएंगे, इसमें टेंशन नहीं लेना, हो गया ना। अब देखिएगा कि सिक्स आना चाहिए, तो एक आया फाइव रूट टू और दूसरा आया रूट टू, तो दोनों को ऐड कीजिएगा तो कितना आएगा, ये भी हमारा प्लस में होगा, ये भी प्लस में होगा, तो ज़्यादा देर नहीं करना है, x square five root two x plus root two x plus ten, ठीक है। अब देखिए तो ग्रुप में बांट दीजिए, आइए आइए आइए, देखिए रूट टू एक्स को पहले भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इसको बाद में लिखेंगे, ठीक है, इसमें गड़बड़ नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, लिख सकते हैं। देखिए दोनों के बीच में कॉमन क्या ले सकते हैं, एक्स लिख सकते हैं, यहाँ बचा एक्स, यहाँ बचा फाइव रूट टू, ठीक है। और इन दोनों के बीच में कॉमन लेना चाहते हैं तो चलिए रूट टू कॉमन ले लिया। अब यहाँ पर लिखा हमने एक्स, अब देखिए प्लस टेन को क्या लिखे हैं, हमने तो रूट टू बाहर निकाल दिया है, तो यानी कि यहाँ पर नज़र डालना है, तो रूट टू को बाहर निकाल दिए हैं तो क्या बचे फाइव रूट टू, तो यानी कि यहाँ पर आएगा फाइव रूट टू, ठीक है। चलिए अब इन दोनों के बीच में कॉमन क्या हो रहा है, तो x plus five root two, है ना जी। देखिए x plus five root two इसमें भी है, x plus five root two इसमें भी है। चलिए तो यहाँ पर क्या बचा, x और यहाँ बचा root two. This is your answer. ठीक है, बिल्कुल समझ में आ रही है ना। चलिए इसको नोट कीजिए। तो अब कभी भी याद रहे कि कभी भी रूट के अंदर है डरना नहीं है और इसको आसानी के साथ सॉल्व करना है। नोट कीजिए। चलिए इस क्वेश्चन को आप लोग, आ, नोट कर लीजिए। ये देखिए एच डब्ल्यू हमने लिख रखा है ताकि अपने से सॉल्यूशन करें और अपना कॉन्सेप्ट डेवलप करें। क्लियर है ना। तो चलिए इसको नोट कर लीजिए। और हाँ, जो स्टूडेंट इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना मत भूलिए। Okay, all the best.